नमस्कार दोस्तों मैं कर्णल अजय सीओ आजय एस्टो मनिगुरू डाट कॉम एवाम फर्स्ट ग्लोबल एस्टो फनाइस डिजिटल चैनल अजय एस्टो मनिगुरू से आप से मुखातिब होता हूं हमारे विशेश एपिसोड एगरो वाच एगरो फॉच क्रशी जीन्सों क तेजी और मंदी एगरो कमुनिटीज के अंदर चाहे वो चार सरसो हो चना हो सोया बीन हो या फिर खल्दी या फिर जीरा इन पर सटीक फनीशल एश्टो जी के माध्यम से विशलेशन आपको इस एपिसोड में मिलेगा दोस्तों पसंद आए तो इस प्रोग्राम को और इस जून संद होजार 21 मंगलवार चना जिरा धनिया पर हमारा पूर वाकलन सत्यसाबित हुआ फैनेशल एश्टो जी का प्रचलन सदियों से हमारे देश में राहा है जाए मानसून हो क्रशी जीन्सों का उत्पादन हो मेटल की तेजी मंदी हो या फिर सोने चांदी का मिसलेश इसका सटीक विशलेशन फैनेशल एश्टो जी ने सदियों से हमारे देश में दिया है फैनेशल एश्टो जी के माद्यम से आफ क्रशी जीन्स बुलियन मेटल स्टॉक्स की तेजी और या फिर गिरावट का सटीक अनुमान प्राप्त कर सकते हैं फैनेशल एश्टोलोजी के सटीक विशलेशन को देश के विविन बिजनस टीवी चैनल्स एवं लगबख सभी बिजनस न्यूज पेपर्स पर फैनेशल एश्टोलोजी का शेष्टा का डंका एवं विजय पता का हमने फैराया है दोस्तो आप हमारा डिस्क्लेमर्स भी अवश्चे पढ़ें इससे पहले हम आगे चलें आज की प्लैनेटिकल कंडिशन्स चंद्रमा मकर राशी में विश्रन कर रहे हैं सूर्य वरश्यव राशी में हैं बुद्ध ग्रह अपनी स्यम के राशी मित्वन में शुक्र के साथ होंगे मंगल अपनी डेबिलेटेड साइन यानी करक राशी में रहेंगे राहू और सूर्य वरश्यव राशी में समान अंशों पर यानी समान डिगरी पर विश्रन आज कर रहे हैं शनी डेटोगेटेड कंडिशन में मकर राशी में हैं केतु वरश्टिक राशी में हैं राश्टी एवं अंतराश्य वजारों की बड़ी खबरे सरकार ने दर्हन पर स्टॉक का डिकलेरेशन पर अपना फैसला वापस लिया पहले सरकारी आदेश के अनुसार डालों पर सापता एक स्टॉक का खुलासा करना जरूरी था इस नेड़ने से डाल वेपरियों ने राहत की सास ली अंतराश्य वजारों में सोयावीन एवं पायमायल में बड़े उतार चड़ाइव की संभावनाएं बन रही हैं सोयावीन में 2% की तेजी पिछले 2 दिनों में अंतराश्य वजारों में दर्ज हुई पायमायल अभी भी कमजорी की राहा पर अंतराश्य वजारों में चल रहा है चीनी ने पिछले एक सब्ता यानि 7 कारवबारी दन के दोरान 4% की तेजी दर्ज हैं अंतराश्य बजारों में काफी यानि काफी के अंदर अंतराश्य बजारों में लगातार तेजी जारी चार प्रतिशत की एक दिन में तेजी दर्ज हुई और आठ प्रतिशत की सापताहिक तेजी काफी यानि में दर्ज हुई चाए के अंदर काफी के उलट गिरावट जारी लगवग 14% की सापता ही गिरावट चाय के अंदर यानि टी के अंदर देखी गई एग्रो वाच आज आप धनियों में यानि कॉरियंडर में कमजोरी की संभावनाएं बन सकती है सोया बिन में आने वाले एक या दो दिन कभी भी कमजोरी दर्ज हो सकती है साफधान रहे स्टॉक में अभी तक तेजी दर्ज हो रही थी जिसका खुलासा हमने अपने पिछले एपिसोर्स में लगातार किया अगले दो से तीन दिन सीमेंट स्टॉक के लिए शायद शुबना रहें इसके अंदर मुनाफ़ा वसूली की संभावनाएं बन सकती है साफधान रहें ओयल सीड एवं तिलहन पर काम करने वाले बड़े व्यापरी एवं मिलाउनर्स आने वाले समय में सरसो एवं सोयबिन में बड़ी हलचल की संभावना बनेगी क्या यह जवर्दस गिरावेट दर्ज होगी या फिर तेजी हमने अपने क्लाइंट को अप्डे माला माल किया लगवा 55% की बड़ी तेजी खादे तेलों में पिछले कुछ महिनों में दर्ज हो चुकी है क्या आप यह तेजी जर्ब बरकरार रहेगी चुमनाफ़ा वसुली होगी जानि हमारी विशेष रिपोर्ट से मार्केटर 3 प्रेम हमारा विशेष शो शे बजार मे आप्शन स्ट्रेजी पर देखना ना भूलें चोटे इंविस्ट्मेंट में बड़ा लाब आप्शन स्ट्रेजी के जरिए कामाया जा सकता है कमोडिटी वाच आने वाले कुछ समय में मैटल अगरम का च्छे तेल में बनेगी बड़ी हलचल क्या होगी बड़ी तेजी या फिर मंदी ये क्लाइंट्स के लिए है याद रखना दोस्तो हमने कल अपने चैनल पर चांदी और तामे के अंदर मज़वती की संभावना बंद की दर्ज की थी चांदी ने 70,950 का उचेतम शिखर देखा गया आज जब दस मुनाफ़ा हमारे क्लाइंट्स ने कमाया आपको भी हमने इसका अपडेट दिया था कॉपर के अंदर भी तेजी दर्ज हुई दोस्तो भारत की इस रहसे में विद्याओं को आप भी सिख सकते हैं ऑनलाइन सिख सकते हैं गर मेरा उठाया है आप भी संपर कर सकते हैं ऑनलाइन क्लासेज के लिए 9414056705 अल्डे वरी बेस्ट गोड लक हैपी ट्रेडिंग